अंजली, ये साबित करना बहुत जरूरी है, कि तुम बिल्कुल ठीक हो, ट्राइटू अंडरस्टैन्ड ठीक है, उसे बोलो मुझे चेन से बान के जाड़ो और पत्ति उसे मारे, तुम्हारे लिए मैं सब सहलूँगी अरे, वो कोई तांत्रिक नहीं है येस, अनुप is right ना ही मैं कोई डॉक्टर हूँ, और ना ही मुझे बिमारों का इलाज करना आता है अगर मैं ऐसा कहूँ, तो फिर अंजली कहेगी, कि मैं तो यहाँ पर तेल लेने आया हूँ मेरा काम है, ऐसे भूतों और चुड़ैलों को शीशी में उतारना अंजली बिल्कुल सही कह रही, यहाँ आते ही मुझे एक बात तो अच्छी तरह से समझ में आ गई थी कि यहाँ पर कोई तो है जिसके दिमाग में केमिकल लोचा है अगर तुम मेरा साथ दो, तो मैं उस चुड़ैल को चोटी से पकड़ कर सब के सामने पड़क दूँगा अगर मैं सच कहूँ तो चुड़ैल तो तुमें देखती भाग जाएगी उसके लिए क्या करना होगा पहले यह पता लगाना होगा कि छुड़ैल लट्टू की तरह यहां घूम क्यों रही है काफी बातें अनूप मुझे वाट्सअप कर चुका है लेकिन गीता जिस दिन मरी उस दिन उस दिन क्या हुआ था यह बात मुझे जाननी है देख क्या रही बताओ मैं सीधे मतलब की बात करूँगा मेरी सबसे छोटी बहन का बेटा अनूप यानि मेरा भांजा अपनी पूरी जुटियां मेरे साथ यहां बिताने वाला है मैं अनूप को जानती हूँ पता है वो आपकी बेटी अंजली को बसंद करता है कुछी दिनों में उसकी पढ़ाई पूरी होने वाली है हम चाहते थे कि उससे पहले उसकी सगाई हो जाए जैसा आप जानते हैं मैंने अपनी जुड़वा बेटियों का चाहे कोई भी काम क्यों ना हो एक साथ किया है इसलिए मैं चाहती हूँ इन दोनों की शादी भी एक साथ हो हमारे पास अभी वक्त है गीता के लिए भी कोई लड़का ढूनडी लेंगे अगर आप कहें तो मैं भी ढूनना शुरू कर दूँ मैं मुंबई में अपनी बेहन को ये खुशकबरी तो दे दूँ सुन ले वो मुझे चाहता था लेकिन तुने माया जाल बिचा दिया मुझे जो भी पसंद आता है तो हमेशा उसे मुझसे चीन लेती है तुने मुझे दोखा दिया तीने लिए मैं एक बड़ा काठा हूना आज के बाद मैं कभी तुम तुनों के बीच नहीं आऊँगी मैं चली जाऊँगी लेकिन सुन ले तु एक दिन भी उसके साथ शांती और सुकुन से नहीं जी पाएगी ये ग्यार रखना पीता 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 आया है तेरे इधर पे सवाली भगा दे उस चणेल को यहां है काली मैं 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 यह नमुना कौन है तांत्रिक बथले फ्रॉडी बाबा अरे फ्रॉड नहीं तांत्रिक बाबा वोट को कैद करने आये है इधर यह वो मैं देख सकता हूं इसको इधर है बाबा एडरस बताओ बादा वादा नहीं गीता अरे गीता हो यह वादा था यह तो करते हैं ना बुलाओ उस चुड़ाल की ताको बेटा जाओ जल्दी से गीता को बुलाओ जल्दी आ यहां पर आया बाबा लेकिन बेटा उतले की तरह मत खड़ी दो वहाँ आजाओ ना इसमें कोई नुकसान नहीं होगा और हो सकता है कि यह प्रॉब्लम हमेशा के लिए खतम हो जाए प्लीज बहुँ कहां से आई है तू मुंबई से मुंबई से मुंबई से मस्ट बड़ा पाव मिलता है वाँ तू खुझ जाएगी या तुझे भेजने पड़ेगा वहां बोल मुं में दई जमार खाए क्या मुझे गुस्ता दिलाएगी तो बाहुत मार खाएगी बाद में बाहुत पस्ता आएगी तेखे चिलाना बन कीजिए जो भी पूछना है शांती से पूछे इस महां से समझ ग कीजिए अच्छा बाल्टी बाल्टी मार रहेंगे तो छुड़ल पाल्थी मार के यहीं पर बैठ जाएगी अरे तू अपना मुझ बन कर मैरी माइड़र स्टाइन फार फार ये प्रेत आत्मा से भी खतरनाक प्राणी है नजरहटी दुरगटना घटी बाबा आप इसे अप कि यह कील नहीं आत्मा को कैद करने का पिंजरा है पकड़ा गया पकड़ा नहीं गया अब इसको पकड़ेगा कि दोले दोले वं बोले कोई मेरे बीच में ना बोले मैंने चुड़ल को पकड़ लिया फॉलो मी कि यह लो दिया आए खाने रखो ठीकाशे बाबाब यह खातरी का पापु है यहां कुछ अशुब होने वाला है पर जो भी हो जाए बाबा बंगाली यहां से हिलेगा भी नहीं आस्मान से चाहे शोले बरसे धर्ती चाहे फट जाए जब तक मैं यह कीली स्पेड में नहीं ठोक देता पोई कुछ नहीं बोलेगा हिलेगा नहीं जो भी बोलेगा हिलेगा आत्मा उसके शरीर में घुज जाएगी फिर मत बोलना बाबा ने बचाया नहीं समझाया नहीं बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब अमा, अरे भागो, भागो, अरे, ये क्या हो रहा, भागो, अरे, ये क्या हो रहा, भागो, अरे, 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 अर येई बात आप जानती थी यही बात मैं आपसे जानना चाहता हूँ माता जी सर के उपर से निकल गया इनके इनके या फिर मेरे अम्मा जी को भले समझ में आये लेकिन मेरी बात तेरे समझ में कैसे आई यह तू मुझे समझा एक बार फिर से समझाओ पाता जी आपको जो पता है जब आप मुझे बताएंगी तभी तु मुझे पता चलेगा कि मुझे जो पता है वो आपको पता है कि नहीं मतलब अंजली और गीता के बीच वो दोनों अनुप को चाहती थी आक्सिडेंट से पहले क्या अम्मा जी को ये बात पता थी आप यही जानना चाहते थे न एक बात पूछू जो मेरी समझ में नहीं आई पूछो क्या बागई दिमागी मरीजों का इलाज करने वाले डॉक् को पागल बनाते हैं बाता जी फिर मुलगात होगी यह ऐसे लोग खामका डिस्टर्ब करते रहते हैं फिलाल मेरी बातों पर गौर करिए मौका मिलते ही मैं आपके पास आऊंगा चलता हूँ डॉक्टर साब जल्दी उठो कोई आया है वो भी भूत पकड़ने के लिए आया है मेरे पेट पे कॉललाथ मरने आया है अब तो जाकर देखना ही पड़ेगा तुम चलो मैं मूदो कर आता हूँ यह कौन है भूत भगाने वाले बाबा कौन से चर्स है जोच का नाम मैं नहीं जानती वो मैं पता कर दो हूँ एमन हाँ एग्रेमेंट तैयार है पड़कर साइंक चुपरो उधर देखो यह बाइबल मुझे दो पड़ो इसे शुरू करो अंदर जो भी कया उसे जीजस का शरीर दिखाई नहीं दिया इस बारे में जब वो दोनों चर्चा कर रहे थे तब ही बगल में चमकीले कपड़े पहने दो आत्मी जरूर दिखाई दिये जब वो डरे सरचुकाई खड़े थे तब उन्होंने इन से पूछा कि तुम मरी हुए लोगों के बीच जिन्दा लोगों को क्यों ढून रहे हो बस हम चलो आज अब कुछ परिशान से लग रहे हैं फादर कुछ हो गया गया है हम आत्मा फिर से जाक चुकी है इसका मतलब शादी कौन सी तारिख को है आने वाले तीस तारिख को उसके बाद आप सब यहां से चले जाएंगे ना यहां पर कोई रहेगा तो नहीं नहीं फादर फादर हम यह घर बीच रहे हैं वो जो वासू खड़ा है न वो खरीद रहा है एग्रिमेंट तयार हो चुगा है अहां अच्छा है मैं प्रे करूंगा मैंने जो चीजें दी थी रखने के लिए उसके बाद कोई संकट तो नहीं आया नहीं उसके बाद से सब ठीक चल रहा है एग्रिमेंट तो ठीक लग रहा है अगर कोई बदलाव या प्रॉब्लम है तो वकिल साहब साथ है सब कुछ क्लियर रहा तो ये डील पक्की आधा चेक आधा कैश दे दूगा माफ कीजिए का आपको मैंने इस तरह जरास्ते में रोका मैं डॉक्टर सनी फटर पता है मैंने पूछा था आप सब कुछ समझ गए लेकिन सारी बाते मन में दबा कर बिना कुछ कहे वहां से इस तरह चले क्यों आए सनी ने क्या पूछा वो ठीक से मेरी सबच में नहीं आया अंजली ने जैसे ही बाइबल में से पढ़ा कि मरेवे लोगों के बीच में तुम जिंदा लोगों को क्यों ढूंड रहे हो यह सुनते ही बाइबल बंद करके आप वहां से फौरण चले क्यों आए मतलब आपके विश्वास की और मेरे शक की बन्यादे की अगले शुकरवार सनी को मुझसे मिलना होगा आगे की बात हम वही करेंगे